Hello everyone, welcome back to my channel study with target. आज की वीडियो में बात करेंगे हम SSC Phase 11 के डॉक्यूमेंट लिस्ट के बारे में, जो आपको सिक्योरिटी के लिए आपको डॉक्यूमेंट भेजने हैं, कहाँ पे भेजने हैं, कितने डॉक्यूमेंट भेजना है और कितने सेट भेजना है, सारी डिटेल मैं आपको बताने वाला हूँ। डॉक्यूमेंट की पूरी लिस्ट मैं आपको बताने वाला हूँ, जो आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको भेजने हैं। और देखो तो पूरी अपडेट आपको देखना है, जिससे आपको कोई भी जानकारी आपके वंचित ना है। अगर आपसे थोड़ी भी भूल हो गई, चूक होगी, तो आपके सारे डॉक्यूमेंट आपके रिजेक्ट हो सकते हैं। तो इस बात का आपको विशेष ध्यान में रखना है और एक भी छोटी सी आपको गलती नहीं करनी है। देखो सबसे पहले हम बात करें आपके डॉक्यूमेंट की, तो चैनल को आप सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना, जिससे आपको आगे की अपडेट पूरी मिलती रहेगी। और डॉक्यूमेंट पोस्ट के माध्यम से कैसे भेजना वो भी मैं पूरी डिटेल एक ब्लॉग्स के साथ में आपको पूरी डिटेल में आपको अपडेट दूंगा, जिसमें मैं डॉक्यूमेंट में क्या क्या एड्रेस, क्या क्या आपके डिटेल, वो मैं आपको फिलहाल नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अभी मैं आपको सिर्फ डॉक्यूमेंट की लिस्ट बताने वाला हूँ, क्योंकि कल की डेट में यानी कि 19 को या फिर 20 तारीख को मैं डॉक्यूमेंट भेजने वाला हूँ। अभी भी लगभग अपने पास 15 दिन का समय, तो आराम से लगभग वो 15 दिन में डॉक्यूमेंट मेरे पहुँच जाएंगे एनआर रीजन में, दिल्ली में। तो अभी चलते हैं डॉक्यूमेंट लिस्ट के बारे में हम चर्चा करते हैं, पूरी एकदम प्रूफ के साथ मैं आपको बताऊंगा। देखो सबसे पहले आपके पास एप्लीकेशन प्रिंट आपने सभी ने डाउनलोड की होगी। देखो एप्लीकेशन आपको प्रिंट कौन सी डाउनलोड करनी है, आपका जो कोई भी सिलेक्शन हुआ है जिस पोस्ट में, उसकी आपको एप्लीकेशन प्रिंट डाउनलोड करनी है। हो सके तो आप एक बार सभी की आपके एप्लीकेशन प्रिंट डाउनलोड कर लेना, क्योंकि आगे आने वाली वेटिंग लिस्ट में अगर आपके किसी और पोस्ट में अगर आपके नाम आ जाए तो आपको आसानी रहेगी अपने प्रिंट के लिए, क्योंकि बार बार लिंक ओपन होने के लिए आपको परेशानी हो सकती है। तो एक बार आप सभी लोग आपके जो लिंक ओपन हो चुकी है तो सभी की प्रिंट आप अपनी डाउनलोड कर सकते हैं। ये हो गया एप्लीकेशन प्रिंट आपको सभी को डाउनलोड करनी है, जिन किन का भी आपके सिलेक्शन हुआ है। ये एप्लीकेशन प्रिंट आपको भेजनी है। और एक आपको आधार कार्ड की कॉपी है, इसके साथ में अगर आपके आधार कार्ड नहीं है तो आप पैन कार्ड भी भेज सकते हैं, पैन कार्ड या फिर आप ड्राइविंग लाइसेंस या फिर आप वोटर आईडी, क्या वोटर आईडी आप भेज सकते हैं। आधार कार्ड नहीं है तो आप इनमें से कोई भी और भी आप डिटेल भेज सकते हैं। और आपको टेंथ की मार्कशीट और आपको ट्वेल्थ की मार्कशीट। देखो इसमें आपके ये ये कारण भी होगा, क्या मैंने सिर्फ टेंथ से अप्लाई किया तो क्या मुझे ट्वेल्थ की भी भेजनी है, तो आपको ट्वेल्थ के भेजने की कोई भी जरूरत नहीं है। देखो अगर आपकी जो पोस्ट में आपने अप्लाई किया उसमें आपका ओनली टेंथ पास मांगा है तो आपको सिर्फ टेंथ पास ही भेजना है, और जिसमें अगर आपके ट्वेल्थ पास मांगा है तो इसमें आपको टेंथ और ट्वेल्थ के आपको दोनों भेजनी पड़ेगी। और जिसमें अगर आपके ग्रेजुएशन मांगा है तो इसमें आपके टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन तीनों की भेजनी पड़ेगी। और जिसमें आपके ग्रेजुएशन एबो मांगे, जैसे कि मास्टर डिग्री, जैसे और भी लगभग मास्टर डिग्री आपकी होती है, उसमें अगर आप कहते हो आपको टेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन वो तीनों की मार्कशीट और आपके उसके सर्टिफिकेट। देखो अभी आपके लगभग राजस्थान में एक प्रॉब्लम है, जैसे कि सर्टिफिकेट को लेकर टेंथ और ट्वेल्थ के। देखो इसमें कुछ 2014 या फिर 2008 इससे पहले आपके लगभग टेंथ और ट्वेल्थ के सर्टिफिकेट आते थे, यानी कि मार्कशीट के बाद, यानी मार्कशीट के साथ, यानी कि मार्कशीट अलग होती थी और उसका सर्टिफिकेट आपके अलग होता था। अभी लगभग 2014 के बाद मुझे लगता है ये बंद कर दिया है और लगभग टेंथ और ट्वेल्थ में आपके एक ही है, यानी कि मार्कशीट और आपके सर्टिफिकेट दोनों आपके एक ही है। ये टेंथ और ट्वेल्थ में 2014 के बाद जहाँ तक मुझे लगता है। एक बार आप पूरा कंफर्म है, ज़्यादा मुझे मैंने भी इंफॉर्मेशन निकाली, मुझे भी सिर्फ मार्कशीट मिली और सर्टिफिकेट आपके इसके इंक्लूड ही है टेंथ और ट्वेल्थ में, ये हो गया। और जिनके लगभग 2014 या ऐसे उनसे पहले है तो उनके लगभग टेंथ और ट्वेल्थ की सर्टिफिकेट भी आपके होगा, तो वो मुझे कमेंट करके एक बार जरूर बताना जिनका भी सिलेक्शन हुआ है। और ग्रेजुएशन मार्कशीट, देखो ग्रेजुएशन मार्कशीट आपको भेजनी है और इसकी आपको डिग्री भी होगी, क्योंकि ये आपके मार्कशीट भी अलग है ग्रेजुएशन की और इसमें आपके डिग्री भी आपके अलग होने वाली है। क्या डिग्री आपकी जिस किसी में आपने ग्रेजुएशन किया है एम जैसे कि बी ए बी कॉम, इनमें से अगर आपके आपके मार्कशीट तो आपके अलग होगी फाइनल की, ग्रेजुएशन की, और उसकी आपकी डिग्री भी आपको मिलेगी, वो भी आपको लगानी है। तो समझ में आ गया होगा आपको। अगर और कोई आपके डाउट होता है तो मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। और ग्रेजुएशन एबो मार्कशीट, जैसे कि मास्टर डिग्री, जैसे कि मेरी मास्टर डिग्री भी है एम ए में, तो उसके लिए मुझे लगभग ये भेजनी पड़ेगी, क्योंकि मैं जिस पोस्ट में सिलेक्शन हुआ है उसमें मुझे ये ग्रेजुएशन की मार्कशीट और उसकी डिग्री भी भेजनी पड़ेगी, यानी कि मुझे लगभग ये सारे डॉक्यूमेंट मुझे लगभग भेजने पड़ेंगे। तो यहाँ तक तो आपको सभी को समझ में आ गया होगा। देखो अगर और कोई आपके डॉक्यूमेंट को लेकर आपको डाउट होता है तो मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। अभी कास्ट सर्टिफिकेट, देखो कास्ट सर्टिफिकेट के बारे में अगर आपको मैं बताऊँ तो आपको लगभग जैसे कि आप अब कुछ ये भी सोच रहे होंगे कि मेरा सिलेक्शन यूआर से हुआ है, तो ऐसी गलती मत करना कि आप यूआर के आपका सिलेक्शन हुआ अपना ओबीसी का सर्टिफिकेट आप नहीं भेजे तो आपको थोड़ी दिक्कत हो सकती है। पर क्यों, देखो अभी आपके लगभग फाइनल कट ऑफ तो आपके डिसाइड हुई नहीं है, तो फाइनल कट ऑफ अगर आपके डिसाइड होती है और अगर आप उस कट ऑफ को अगर क्लियर नहीं कर, कर पाते तो आपका सिलेक्शन वंचित रह सकते हैं। इस कारण आपको जो कोई भी कैटेगरी है उसका आपको सर्टिफिकेट आपको भेजना है, यानी कि जनरल वालों के तो कोई ज़रूरी नहीं है, उनका नहीं होता। अब बाकी आपके ओबीसी, ओबीसी, एससी और एसटी इनके लिए होता है। पर देखो एससी एसटी वालों के लिए कोई लगभग डेट की सीमा नहीं है जहाँ तक मुझे लगता है। और ओबीसी के लिए आपकी डेट की सीमा जो आपके लगभग मार्च तीन मार्च यानी सत्ताईस मार्च से पहले का आपके पास होना चाहिए। क्या एक मिनट, तो यहाँ पर नहीं चल रहा है, सत्ताईस मार्च 2023 से पहले ओबीसी का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, यानी कि तीसरे महीने में अगर आपके पास ओबीसी का सर्टिफिकेट बना हुआ है या फिर लगभग चार पाँच महीने भी पहले का है तो भी आपको कोई भी परेशानी आपको होने वाली नहीं है। तो आपने सर्टिफिकेट आपको भेजना ओबीसी वालों को। और देखो जो कोई भी आपके पास सर्टिफिकेट है एक्सपीरियंस का वगैरह वो सारे आपके लगभग यानी कि मार्च से पहले के होना चाहिए। ऐसे नहीं कि आपके मार्च के बाद किया तो आपके लिए वो वैलिड नहीं होंगे, तो इस बात का आपको विशेष ध्यान में रखना है। और बाकी आपके जो जो कोई भी आपकी ग्रेजुएशन की डिग्री है ट्वेल्थ है वो भी अब लगभग आपके उसके बाद की होनी चाहिए। तो ये आपके हो गया। अभी देखो एज सर्टिफिकेट, इसमें भी लगभग आपको थोड़ी परेशानी हो सकती है, लगभग बहुत से कैंडिडेट ने आपको लगभग नहीं बनाया होगा। इसमें मैं आपको थोड़ा डिटेल बता दूँ। देखो यहाँ पे देखते हैं, देखो यहाँ पे इन्होंने एज का मांगा है कि आपकी एज क्या है, तो उसके लिए अगर आपके पास देखो आधार कार्ड के तो हम वैसे भी भेज दें, कोई इशू होने वाला तो नहीं है, पर आपको लगता है कि हम पूरे डॉक्यूमेंट भेजना चाहते हैं तो आप अपना एज का सर्टिफिकेट आपके हो सकता है, यानी कि जन्म प्रमाण पत्र आपके हो सकता है, तो वो आप उसको भेज सकते हैं। मतलब हो सकता है आप भेजने की पूरी कोशिश करना, अगर आपके पास नहीं बना है तो आप उसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं। पर मेरी तरफ से आप यही विनती है कि आप जहाँ तक हो सके अपनी पूरी कोशिश करना सारे डॉक्यूमेंट भेजने की, क्योंकि छोटी मोटी गलती होने के बाद अगर आपको थोड़ा बहुत भी पछतावा हुआ तो आपकी सारी मेहनत आपके पानी फिर जाएगा। तो एज का देखो मैंने आपको बता दिया, एज सर्टिफिकेट भी आपके पास होना चाहिए, ये हो गया। और एज रिलैक्सेशन सर्टिफिकेट देखो इसमें जबकि आपके ना लगभग जैसे कि अगर टेंथ पास में आपके टेंथ पास में आपके मांगा है अठारह से शायद पच्चीस के बाद। अगर किसकी एज लगभग आपके ओबीसी की छब्बीस हो गई है तो उनको लगभग एज सर्टिफिकेट बनाना पड़ेगा। S C S T S C S T वालों की एज पच्चीस से ज़्यादा होगी तो उनको बनाना पड़ेगा। तो इस कारण आपको एज रिलैक्सेशन सर्टिफिकेट भी आपको बनाने की ज़रूरत पड़ेगी। अभी देखते हैं, देखो किस रीजन में भेजना है। देखो इसमें अगर मैं आपको थोड़ा बताऊँ तो देखो आपका जिस पोस्ट में आपका सिलेक्शन हुआ है ना, उस पोस्ट में आपको देखो अभी जैसे कि मेरा जो पोस्ट है एनआर रीजन से मेरा सिलेक्शन हुआ है तो मुझे सिर्फ एनआर रीजन में भेजना है। अगर आपके पास देखो आपके पास जैसे कि मेरा मेरा सिलेक्शन एनआर रीजन से हुआ है तो मुझे सिर्फ एनआर रीजन में भेजना है। और बाकी सारी डिटेल में आपको एड्रेस कि वो सारी डिटेल में आपको नेक्स्ट वीडियो में जब मैं डॉक्यूमेंट भेजूंगा उसमें आपको सारी डिटेल बताऊंगा कि आपको किस रीजन में किस एड्रेस पे आपको सारी डिटेल आपको भेजनी है। तो मैं एनआर रीजन में भेजूंगा और आपका पोस्ट में जिस पोस्ट में आपका सिलेक्शन हुआ आपको उसी पोस्ट में आपको रीजन में आपको भेजना है। और जितनी पोस्ट में आपका सिलेक्शन हुआ है उतने आपको इन डॉक्यूमेंट के सेट आपको बना के भेजने हैं। समझ में आ गया होगा। जितनी पोस्ट में आपका एक दो तीन चार कितने भी पोस्ट आपके हो सकते हैं उसमें आपका सिलेक्शन हुआ है तो उतने आपको इस तरीके से आपको सेट बना के आपको भेजना है सभी अलग अलग रीजन में। तो देखो इसके डॉक्यूमेंट के रिगार्डिंग तो मैंने आपके सारे डाउट क्लियर कर दिए। अभी आपको जो कोई भी डाउट होता है मुझे कमेंट में बता सकना, बता देना। नेक्स्ट वीडियो में हम कल या परसों में आपको पूरी अपडेट में आपको डॉक्यूमेंट को कैसे भेजना पूरी डिटेल में आपको बताऊंगा। डॉक्यूमेंट को प्रिंट यानी कि एक एक डॉक्यूमेंट की डिटेल देखते देखते और पोस्ट के माध्यम से भेजने तक यानी कि वहाँ पे देने के बाद वापस मैं कराऊंगा, वहाँ तक पूरी डिटेल मैं आपको बताऊंगा। तो सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बता दी है। तो अगर और कोई आपके मन में डाउट होता है तो मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।